और मोधी जी क्या हाल है ठीक तू है सब कुसल मंगल है सब अंडे की दुकान कैसी चल रही है आपकी अगले सब को ठीक है दुकान भी अच्छी चल रही है उपर बाले की किरपा है तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए आज मोधी जी आपकी अंडे की दुकान पर आए हैं हम तो खाली तो आए नहीं होंगे कुछ ना कुछ तो चाहिए हमें ऐसा करो एक उबला हुआ अंडा दे दो मुझे आपकी दुकान का अंडा का के मज़ा आ जाता है अरे लालू जी और राहूल भाया भी आ गए अगलेज मैं तो हमेज़ा अच्छे यंडे बेशता हूँ ताजे और अच्छे यंडे इसलिए गिराग मेरे पास आते हैं लालू जी आपको क्या चाहिए बताओ मोधी जी आज घर से कुछ का के नहीं आया हूँ मन बना के आया हूँ आपी की दुकान का ओमलेट काऊंगा दो अंडो का ओमलेट बना दो ब्रेड लगा के लालू जी आज ऐसा ओमलेट बना के दूँगा तुम भी उंगलियां चाटते रहोगे और राहूल जी तुम कैजे कड़े हो तुम नहीं बोल ले हो बड़ा चुपचाप कड़े हो आस तुम इस बार तो तुमारी फसल बहुत ही अच्छी हुई है और फिर भी तुम मेरी दुकान पे आगे कुछ अंडे वंडे खाई नहीं रहे हो होदी जी एक बात बताओ अगर मेरी फसल अच्छी हुई है तो क्या फसल की सारी की सारी कमाई आपके अंडो पर खतम कर दूँ कल तो मैं आपकी दुकान से एक अंडा का कर गया था आज मैं अंडा नहीं गाऊंगा चौमीन दे दो एक पिलेट बना के ये बहुत अच्छा है आप अंडों के सासा चौमीन भी बेशते हो और मिर्ची वाली खट्टी वाली चेटनी डालना चौमीन पर मीडी चेटनी उज़ क खा लिया करो मेरी दुकान से ताजे मुर्गी की अंडे खरीद के रोज लाता हूं मैं जहिर से वो बार ठीक है मोदी जी आप रोज अंडे ताजे ही लाते हो मुझे पता है आपकी दुकान बहुत अच्छी चलती है अच्छा माल बेशते हो लेगन कम से कम जो कि यह क्यों कह रहे हो कि गर्मी में जादा अंडे नहीं खाना चाहिए तुम्हारी बात सुनके मेरे गिराक भड़क सकती हैं और भाइनों को वीडियों लाइक करो चैनल को सब्सक्राब करो